So guys recently Xiaomi ने अपना नया स्मार्टफोन redmi 9a India में लॉन्च कर दिया है और ये स्मार्टफोन आपको काफ़ी अच्छी प्राइस पे देखने को मिल जाता है। इस स्मार्टफोन में आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं 232 एंड 332। तो जो 232 वाला वेरिएंट है वो आपको 6800 में मिल जाता है और जो 332 वाला वेरिएंट है वो आपको nine thousand, sorry, seven thousand five hundred में देखने को मिल जाता है। सो जो प्राइसिंग है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। बट अगर आप इसे लास्ट ईयर के 8a से कंपेयर करो या 8a dual से कंपेयर करो तो यहाँ पे आपको बहुत ही मेजर डाउनग्रेड्स देखने को मिलते हैं। मतलब 8a में आपको ड्यूअल कैमरास देखने को मिलते थे, 9a में आपको सिंगल कैमरा देखने को मिलता है। फ्र-, अ, जो सेल्फी कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का था और अभी आपको 5 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। तो कैमरा डिपार्टमेंट में डेफिनेटली आपको एक डाउनग्रेड देखने को मिलता है। इनफैक्ट जो डिस्प्ले है 8a dual का वो आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ मिलता है और 9a में आपको ऐसी कोई प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलती है। 8a dual में आपको, अ, टाइप सी पोर्ट देखने को मिलता था, 18 वॉट फास्ट चार्ज सपोर्ट देखने को मिलता था, वो आपको 9a dual में देखने को नहीं मिलता है। सो बहुत ही ज़्यादा डाउनग्रेड आपको 9a में देखने को मिलती है। यहाँ पे जस्ट आपको दो अपग्रेड्स देखने को मिलती है, वो ये है कि आपको 9a में बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, मतलब 6.5 इंच का डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाता है कंपेयर टू 6.22 इंच जो आपको Redmi 8a dual में देखने को मिलता था। और जो प्रोसेसर है वो भी यहाँ पे चेंज किया गया है। पहले आपको स्नैपड्रैगन 439 प्रोसेसर देखने को मिलता था, अब आपको 9a में MediaTek Helio G25 processor देखने को मिलता है। सो डेफिनेटली इन दो अपग्रेड्स के अलावा इस स्मार्टफोन में कुछ भी चेंज नहीं किया गया है। सो क्या ये स्मार्टफोन इतनी सारी डाउनग्रेड्स होने के बाद भी मतलब अच्छी वैल्यू प्रोवाइड करता है या नहीं, तो यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो, अ, देखिए, अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो जो 7500 के आसपास फ़ोन देख रहा है तो उसके लिए गोरिल्ला ग्लास इतनी मैटर नहीं करती, डेप्थ सेंसर इतना मैटर नहीं करता, because, अ, जो ए आई एल्गोरिदम है वो बिना डेप्थ सेंसर के भी आपका बैकग्राउंड ब्लर कर सकता है, उसके बिना भी आप पोर्ट्रेट इमेजेस ले सकते हो। सो वो इतना ज़्यादा आपका, अ, you know purchasing decision affect नहीं करेगा। बट जो, अ, गोरिल्ला ग्लास 5 है वो भी इतनी मैटर नहीं करेगी, बट जो टाइप सी पोर्ट है एंड फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है ये चीज़ मैटर करती है। तो अगर आप इस चीज़ को इग्नोर कर सकते हो तो ही आप you know redmi 9a लेना, बिकॉज उसके अलावा ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छी प्राइस पे आता है, ठीक वैल्यू आपको प्रोवाइड कर देता है ये स्मार्टफोन। बाकी अगर मैं, अ, आपको एक सजेशन दूँ तो अगर आपका बजट 7500 के आसपास है तो आपको realme c11 देखने को मिल जाता है, उसमें आपको MediaTek Helio G35 processor देखने को मिलता है एंड जो रैम है आपको दो जी बी की देखने को मिलती है इंस्टेड थ्री जी बी जो आपको redmi 9a में देखने को मिलती है। तो अब आपकी चॉइस है, आपको MediaTek Helio G35 two G B RAM चाहिए या फिर थ्री जी बी रैम या MediaTek Helio G25 चाहिए। और अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं 7500 में थोड़ा और सेव करता, थोड़ा रुक जाता मैं, मतलब 7500 को मैं 10,000 तक सेव करता एंड redmi 9 prime ले लेता, बिकॉज वो बहुत ही अच्छी वैल्यू आपको 10,000 में प्रोवाइड करता है। और बाकी तो यार, अ, देखो, ये जो 7500 के स्मार्टफोन्स होते हैं ना वो लॉन्ग रन में इतना अच्छे, अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं, बिकॉज जो भी अपकमिंग फ्यूचर में जो ऐप्स एंड गेम्स आने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर लेवल पे बहुत ज़्यादा डिमांड करने वाली है। सो इसीलिए जो ये बजट स्मार्टफोन्स है वो आपको लॉन्ग रन में इतना बेनिफिट नहीं करेंगे, तो इसीलिए थोड़े पैसे आप और सेव कर लो एंड redmi 9 prime ले लो, यही सजेस्ट करूँगा मैं तो आपको।
बाकी आपकी मर्जी है कि आपको कौन सा स्मार्टफोन लेना है। और यहाँ पे ये वीडियो खत्म हो जाती है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ। और साथ ही में कमेंट करके बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल Technalist को, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। जय हिंद, वंदे मातरम।